कभी कभी लाइफ में ऐसी सिचुएशन आती है जब फीमेल्स को अपने पीरियड्स चाहिए ही नहीं होते हैं, चाहे वो कोई इंपॉर्टेंट फंक्शन का टाइम हो या फिर घर पर कोई फेस्टिवल हो, पूजा रखी हो, या फिर आपको बाहर जाना है, या फिर आपने व्रत रखे हुए हैं, फास्ट रखे हुए हैं, तो आपको पीरियड्स नहीं चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में आप कौन-कौन सी मेडिसिन यूज़ कर सकते हो जिससे आपके पीरियड्स लेट से आएँ, ठीक है। साथ ही ये जो मेडिसिन है इनके बहुत ही कम साइड इफ़ेक्ट्स हों और फ्यूचर में आपको कोई कॉम्प्लिकेशन भी ना हो हेल्थ रिगार्डिंग। ये सब बातें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी देरी के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मार्केट में ना बहुत सारी ऐसी मेडिसिन ईजिली अवेलेबल हो जाती हैं जिनसे आप अपने पीरियड्स को लेट कर सकते हो, लेकिन जो सबसे कॉमनली यूज़ करने वाली मेडिसिन है जिसके बहुत ही माइनर से साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, उसका नाम है नॉर्थिस्टेरोन फाइव एम जी में ये अवेलेबल होती है और इंडिया में इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम हैं जैसे प्राइमलूट एन, रेजिस्ट्रॉन फाइव एम जी में, या फिर नॉरलूट एन, सिसरोन एन, या फिर गाइनासेट। ये आपको फाइव एम जी में ही लेनी है, ठीक है। और आ, इसका जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो होता है नॉर्थिस्टेरोन, ठीक है। और इसका यूज़ पीरियड्स को डिले करने के लिए भी होता है, लेट करने के लिए भी होता है और जल्दी लाने के लिए भी होता है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ये एक टाइप की हार्मोनल पिल होती है और अगर मैं आपको दोनों ही कंडीशन बताऊंगा तो वीडियो ना बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि आप अपने पीरियड्स को लेट कैसे कर सकते हो, ठीक है। मान लीजिए कि किसी भी फीमेल की जो एक्सपेक्टेड डेट है पीरियड की वो 20 तारीख है, मतलब कि 20 तारीख को पीरियड्स आने वाले हैं, तो इन टैबलेट्स का यूज़ आपको 3 दिन पहले करना होता है, ठीक है। तो अगर आपको 20 तारीख को पीरियड्स आने वाले हैं तो आप 17 तारीख को इन टैबलेट्स को यूज़ करोगे। कैसे यूज़ करना होता है, कब कैसे लेनी होती है, तो इन टैबलेट को आपको दिन में 3 बार लेना होता है, सुबह, दोपहर और रात को। खाना खाने के बाद लेना होता है और पानी के साथ में लेना होता है। हमेशा इसको पानी के साथ और खाना खाने के बाद ही लीजिएगा ताकि आपको नोजिया, वॉमिटिंग जैसे इश्यूज ना देखने को मिले। अच्छा, जब इन टैबलेट्स को आप लोगे तो फिर आपको जितने दिनों तक अपने पीरियड्स को लेट करना है आप कर सकते हो, ठीक है। मैक्सिमम कितने दिन तक आप लेट कर सकते हो, तो मैक्सिमम आप इन पीरियड्स को 18 दिन तक लेट कर सकते हो। अब बात आती है कि हमने अपने पीरियड्स को लेट तो कर लिया, अब दोबारा कब आएंगे ये जो पीरियड्स हैं। तो देखिए, जिस भी डेट को आपने ये टैबलेट लेना बंद किया उस डेट के लगभग 1 से 10 दिन के अंदर अंदर आपको दोबारा से अपने पीरियड्स आ जाते हैं।
फिर सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात होती है कि क्या इस टैबलेट के कोई साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो देखिए, हर जो मेडिसिन है उसके कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। इस टैबलेट के भी हैं, जैसे नोजिया, वॉमिटिंग, पेट में दर्द होना, वाइट डिस्चार्ज होना, या फिर आपको कमर में दर्द हो सकता है, मूड स्विंग हो सकता है, या फिर हेडेक हो सकती है। ये माइनर से साइड इफ़ेक्ट्स हैं। जब आप इन टैबलेट्स को यूज़ करना बंद कर दोगे तो लगभग दो हफ्ते मैक्सिमम ये साइड इफ़ेक्ट्स रह सकते हैं मैक्सिमम, फिर ये अपने आप सबसाइड हो जाते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको कोई हार्मोनल इश्यूज़ है, जैसे आपको जो पीरियड्स हैं वो इरेगुलर हैं, या फिर आपको कोई हार्मोनल डिजीज़ है, प्रॉब्लम है, जैसे पीसीओडी की या फिर पीसीओएस की, या फिर आपको कोई थायराइड की मेडिसिन चल रही है, फिर आपको ये मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए, या फिर लेनी है तो फिर एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करके लेनी है। साथ ही अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में किसी को ओवरियन सिस्ट है, पीसीओडी की प्रॉब्लम है आपकी मदर को, सिस्टर को, तो भी आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, क्योंकि ऐसी कंडीशन में जेनेटिक प्रॉब्लम होने के कारण ये जो टैबलेट्स है यूजली हम लोग रेकमेंड नहीं करते हैं। तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं, लेकिन स्टिल अगर आपको कोई डाउट है तो आप कॉमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइज प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.